दोस्तों जो है सही वीडियो में ही नमस्कार मैं हूझे कमार और आप देख रहे हैं Info Krim TV दोस्तों आज के वीडियो में हम बहुत ही वाइरल टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं इसका नाम है नो फैप और दोस्तों जब से ये लॉकडाउन शुरू है तब से बहुत ही जोरो शोरो से इस टॉपिक के उपर चर्चा हो रही है बहुत सारे लोग इस नो फैप चैलेंज को एकसेप कर रहे हैं अपने आप में डेवलप्मेंट करने की कोशिश कर रहे हैं चेंजिस लाने की समझाओंगा कि नो फैप का मतलब क्या है इसका इतिहास क्या है हिस्ट्री क्या है और किस तरह से आप उसका फाइदा उठा सकते हैं इसके बेनिफिट्स क्या है ओके तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने इंफो करिम टीवी को सबस्क्राइब नहीं कि थे तो दोस्तों नो फैप जो हैओं वो सबसे पहले शुरू हुआ ता 2011 में रेड़िन नाम के एक वेब सैट पर एक ऑनलाइन डिसकुशन फारिम के रूप में तो दोस्तों इस रेड़िने के वेबसाइट में जो डिस्केशन फॉर्म था उसमें लोग अपने एक्सपिरियेंसिस शेयर करते थे किस तरह से हस्त महतुन का त्याग करके मास्टरबेशन का त्याग करके ओके पॉर्न न देखने से और्गेसम ये सेक्स न करने से उनको कौनसे कौनसे आधियात में शारिरिक और मानसिक फायदे हुए है वो शेयर करते थे तो दिरे दिरे ये ग्रूप जो है वो बड़ा होता गया काफी लोग इसमें जुड़ते मतलब वैइख जो है में वह मास्टरबेशन को दर्शाता है मतलब अगर जब वह इंसान को इस करता है तो फैपिंग साउंड दाटा फैप वर्ड के जऺए तो नो फैप का सीधा मतलब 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 मास्टरबेशन से दूर रहना यहीं नहीं मतलब यह नो फैप का जो कॉंसेप्ट है वो तीन चीज़ पर बेस्ट है शॉर्ट में इसको कहते हैं पी एम ओ मतलब नो पॉर्म नो मास्टरबेशन और नो और्गेजम और्गेजम मतलब संभोग इस तीनों चीज़ों से दूर रहने से यह नो फैप कम्यूटी का कहना है कि आपके सरीर में जो है वो काफी पॉजितिव डेवलपमेंट्स आते हैं और आपको एक अच्छा सूपर पाउर मिल जाता है काफी दिन तक इस चैलेंज नो फैप चैलेंज को फॉर्लो करने के बाद तो नो फैप चैलेंज जो है उसके मतलब ज्यादा फॉलो करते हैं उतने आपको ज्यादा फाइदा होगा सीधी बाशा में अगर मैं कहूं दोस्तों नो फैप का मतलब अपने इंडिया में ब्रह्मचरिया है जो सदियों से हमारे रुशी मुनी सब लोग संत लोग पालन करते हुए आया है और इसके बेनिफि पैशुल डिसकेशन कुप न रहेकर एक बहुत बड़ा वेबसाइट बन गया एक ट्रेड मार्क एक बिजनस बन गया नोफैब डॉट कॉम तो दोस्तों यह जो नोफैब डॉट कॉम है इसका जैनम हुआ था जून 2011 में और इसके जो फाउंडर है वह है अलेक्जेंडर रो परान यह क्लेंग हुआ था कि जो लोगोंने मास्टर बेशन हस्त मैतुन का त्याग कर दिया था उनको साथ दिन मास्टर बेशन का त्याग करने से उनका जो टेस्टोस्टेरों लेवल है वह 145 परसंट बढ़ गया तो इस चीस ने दोस्तों आग पकड़ ली और यह जो आर जो नौफएब.com है वह website बना तो मेल वेबसाइट जो है वो दोस्तों वह रेडित नाम के website में जो discussion forum है वह है वह लिंक आप इस स्क्रीन पर पाएंगे और उसका जो sister website है वह है नौफएब.com तो दोस्तों nofap lifestyle है वो बहुत सारे range of benefits offer करता है जैसे के mental clarity से लेके muscle growth तक और बहुत सारे positive changes आपके शरीर में लेकर आता है ना के वर positive changes physical, mental, spiritual development में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो यह nofap.com का जो culture है वो आपके लिए बहुत ही positively help करता है दोस्तों nofap.com के जो participants है वो अपने willpower को challenge करते हैं ओके इसलिए मतलब बहुत सारे levels है nofap के तो nofap participants का main goal यह कि इन तीन चीजों से दूर रहना एक तो पॉर्ण जो PMO मैंने जो कहा था उसमें पहला वाला है पॉर्ण दूसरा masturbation और तीसरा है orgasm यानि से दूर रहना जिससे आपको बहुत ही अंगीनत फायदे हो सकते हैं सभी लोगों का अलग-अलग फायदे होते हैं जो मतलब इस forum में लोग share करते रहते हैं अगर आप इंट्रेस्टेड है अपना life को change करने में तो इस group में जूड़ सकते हैं काफी motivation मिलता है क्योंकि अगर आप अकेले इस nofap challenge को follow करेंगे तो हो सकता है कि कुछ ना कुछ destruction हो जाए को आप को दी मोटिवेट कर दें लेकिन अगर आप इस group में अगर आप जूड़ जाते हैं तो आप completely motivated रहते हैं वह इस group में जूड़ने का फायदा है लेकिन मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूं कि आप यह Reddit.com या नोfap जो group है उसमें आप जूड़ जाएं आप खुद भी practice कर सकते हैं तो दोस्तों यह जी nofap website है उसका ultimate goal यह है कि हमें masturbation से दूर रहना है, pawn से दूर रहना है, okay, orgasm से दूर रहना है, मतलब जो PMO बताया था, उसको follow करना है ताकि आपको एक superpower मिल सकता है, एक certain period of time यह nofap challenge को follow करने के बाद, तो दोस्तों nofap lifestyle, nofap challenge अपनाने से आपको क्या क्या physical और mental benefits हो सकते हैं, यह मैं बताता हूँ, आप ध्यान पूरवक सुनिये, okay, point wise मैं आपको बताता है, तो mental benefits क्या क्या है, एक है increased happiness, okay, तो confidence जो है वो आपका boost होता है, अगर आप लोगों के बीच जान करने से डर रहे हैं, तो यह nofap challenge follow करके आपको काफी फाहिता हो सकता है, increased motivation and willpower, motivation बहुत अच्छा मिलता है, self motivated आप रहते हैं, lower levels of stress and anxiety, tension जो हो आपका कम होता है, heightened spirituality, okay, आध्यात में ज्यान की और आप आगे बढ़ सकते हैं, self acceptance, अपने आपको accept करना, improved attitude and appreciation towards the opposite sex, तो जब आप nofap challenge follow करते हैं, तो opposite sex यानि इस तरी के पती आपको आधर की भाहुना आ जाती है, कुछ physical benefits के बारे में बात कर लेते हैं, जो आप instant note करेंगे, nofap challenge follow करने के बाद वो यह है कि आपके body में हर दम higher level of energy रहेगी, काफी देर तक काम करने के बाद भी आपको ठक कान महसुस नहीं होगी, अगर अब थक भी गए तो बहुत ही जल्दी आप रिवाव हो जाएंगे, कुछ पांच-दस मिर्ट के आरम के बाद, उसके बाद आता है, muscle growth आपको muscles अच्छी तरह से grow करेगा, properly grow करेगा, better sleep, अच्छा sleep आप ले सकते हैं, उसके बाद, improved focus and concentration, आपक के नौकरी में आगे बढ़ सकते हैं, business को आगे बढ़ा सकते हैं, better physical performance and stamina, stamina आपकी बढ़ेगी, improved or cured erectile dysfunction, अगर आपको पैनिस में कुछ जो कठोड था, जो steel rod जैसा होना चाहिए, अगर उसमें problem है, तो वो भी आपको फाइदा हो सकते हैं, improved sperm quality, sperm की quality improve होती है, इसके अलावा बहुत सारे physical और mental फाइदे हैं, जो इस list में cover नहीं होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग experiences करते हैं, और forums में share करते हैं, तो दोस्तों, अब बात आती है कि किन लोगों को ये nofap challenge follow करना चाहिए, तो दोस्तों, मैं कहूंगा कि जो students है, उनको तो 100% ये nofap culture, ब्रह्मचरी के culture follow करना चाहिए, nofap जो है, वो मतलब अकर मैं कहूं, तो ब्रह्मचरी है, जिसे कहते है, उसका नया internet ने में nofap, लेकिन ये सदियों से हमारी इंडिया में मौझूद है, तो ब्रह्मचरी जो है, वो students को 100% follow करना चाहिए, उनको studies में काफी मदद मिलती है, और उनका career जो है, वो अच्छी सरद से develop हो सकता है, कम से कम जब तक आपकी शादी नहीं हो जाती, तब तक तो आपको easily, जो है, ये nofap challenge, nofap culture को अपनाना चाहिए, तो आगे वीडियो में हम देखेंगे कि जो लोग lovers है, जो married people है, उनको nofap का challenge follow करना चाहिए या नहीं, तो आप वीडियो मे मेरे साथ जुड़े रही है, तो दोस्तों ये था बहुत ही सरल बाशा में simple video nofap के बारे में, इसके history के बारे में, इसके कुछ benefits के बारे में, तो दोस्तों, video को 100% like कीजिए, आपके दोस्तों में, friends में, relative में share कीजिए, ताकि simple बाशा में, मैंने समझा है, nofap के बारे में, उनको भी पता चले, और वो भी पूरा जो है, वो benefit उठा पाए, तो दोस्तों ये था आज का video nofap में, आगे बहुत सरी घ्यान में दूंगा, nofap के बारे में, बहुत ही simple बाशा में, तो दोस्तों मिलते हैं, अगले video में, तब तक thank you and have a great day.